आज मैं बनाऊंगी प्याज आलू के पकोड़े कुछ अलग तरीके से, जो आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मजेदार लगते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये मीडियम साइज के 5 प्याज हैं, जिन्हें छीलकर इनका जड़ वाला हिस्सा निकाल दिया है और इस तरह लंबा और पतला स्लाइस कट करके लिया है। जड़ वाला हिस्सा निकालने से प्याज के सारे लच्छे पूरी तरह अलग अलग हो जाते हैं। अब इस तरह मसल कर कटे हुए प्याज की सारी परतों को अलग अलग करेंगे। आप देख रहे हो कैसे सारी परतें अलग अलग हो चुकी है। चलिए अब इसमें मसाला डाल देते हैं। ये आधा टेबलस्पून धनिया पाउडर, ये 1/4 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर। ये बहुत तीखा चिली पाउडर है, आपके पास इतना तीखा ना हो तो आप इसकी क्वांटिटी को अपने टेस्ट के अनुसार या आधा टेबलस्पून और बढ़ा सकते हो। ये 1/4 टेबलस्पून हल्दी पाउडर, ये आधा टेबलस्पून आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो आप इसमें चाट मसाला या फिर आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। ये आधा टीस्पून अजवाइन है, जिसे इस तरह हाथों से मसल कर डालें ताकि इसकी खुशबू निकल कर आए। अजवाइन पाचन का भी काम करता है और इसकी खुशबू पकौड़ों में बहुत अच्छी लगती है। ये 2.5 टेबलस्पून चावल का आटा है। अब इसे मिक्स करेंगे। चावल का आटा प्याज के पानी को ऑब्जॉर्ब करने का काम करता है, जिससे पकोड़े लंबे टाइम तक क्रिस्पी बने रहते हैं। ये 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर का आटा है। ये हमारे पकोड़ों की अच्छी तरह बाइंडिंग करता है, जिससे पकोड़े तेल में खुलते नहीं हैं। अब फिर से इसे मिक्स करते हैं। नमक हम बाद में डालेंगे। नमक पहले डालने से प्याज पानी छोड़ देते हैं, जिससे हमारे पकोड़े क्रिस्पी नहीं बनेंगे।
अब इसे साइड में रखते हैं। ये मीडियम साइज के 3 आलू हैं जिसे मैंने बॉईल करके लिया है। अब इसे मैं ग्रेटर से ग्रेट करूंगी। आप चाहो तो इसे हाथों से या मैशर से मैश भी कर सकते हो। कांदा भजिया तो हर किसी को पसंद होता है। आज हम उसी को कुछ अलग तरीके से बनाएंगे जो बच्चे भी मजे से खाएंगे। अब potato मिक्सचर में आधा टेबलस्पून पिज्जा सीजनिंग डालेंगे। ये 1 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स और आधा टेबलस्पून सॉल्ट डालकर अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास पिज्जा सीजनिंग ना हो तो आप आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला भी ले सकते हो। अब इसके इस तरह नींबू के आकार के सारे मिक्सचर के छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे। ये onion potato balls ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनते हैं। ये देखिए मैंने किस तरह बनाए हैं, आप भी इसी तरह बनाएं। सारे बॉल्स बनकर रेडी हो चुके हैं। अब प्याज के मिक्सचर में आधा टेबलस्पून सॉल्ट डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये 2 टेबलस्पून मैदा है जिसका हम पतला घोल बनाएंगे। अब इस मैदे के आटे में थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि उसमें लम्स ना रहे। ये देखिए इस तरीके से घोल बनाना है, ना ज्यादा पतला ना ज्यादा गाढ़ा, एक मीडियम कंसिस्टेंसी का बनाना है। अब हम एक potato बॉल लेकर इस तरह घोल में डाल देंगे और उसे घोल से अच्छे से कोट करके प्याज के मिक्सचर में डालकर इस तरह प्याज के मिक्सचर से उसे हल्के हाथों से दबाते हुए कोट करेंगे। ये देखिए अब हमें सारे बॉल्स को सेम इसी तरह कोट करना है।
हमारे ऑनियन potato के सारे बॉल्स अच्छे से कोट हो चुके हैं। चलते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। गैस चालू करके उस पर एक कढ़ाई रख देंगे। उसमें तेल डालकर तेल को गर्म होने देंगे। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें एक एक करके थोड़े पकोड़े डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह कढ़ाई में थोड़े थोड़े करके ही डालें, सारे एक साथ ना डालें। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई ही रखें। इसे आप अपने बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हो। टिफिन में अलग अलग तरीके के स्नैक्स देखकर बच्चे भी खुश हो जाते हैं। इसे आधे से 1 मिनट बिल्कुल ना छेड़ें। 1 मिनट बाद में इसे हर तरफ से घुमा घुमा कर हल्का ब्राउन होने तक पका लूंगी। आप देख सकते हो सारे बॉल सभी जगह से अच्छी तरह फ्राई हो चुके हैं और एक भी प्याज का लच्छा तेल में खुला नहीं है। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। फिर से थोड़े पकोड़े डालकर सेम इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। ये भी फ्राई हो चुके हैं। इसे भी एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब बचे हुए सारे पकोड़े सेम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। तो आप भी इसे जरूर बनाएं, घर में सभी को पसंद आएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना करें। आपके एक सब्सक्राइब से मेरा भी हौसला बढ़ता रहेगा और मैं भी इसी तरह आप लोगों के लिए नई नई मजेदार डिश लाती रहूंगी। ये भी फ्राई हो चुके हैं। सारे पकोड़े सर्विंग प्लेट में डाल देते हैं। ये देखिए, देखकर ही मुंह में पानी आने लगा ना। देखिए ये ऊपर से क्रिस्प और अंदर से कितने सॉफ्ट हैं।
अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़रीन। आपको मेरी ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट recipe के साथ। अस्सलाम वालेकुम।